अयोध्या में राम मंदिर के प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम को लेकर के पूरे देश में इस वक्त उत्सव का माहौल है। शहर शहर तमाम तरह से तैयारियां की जा रही हैं और कैसे इस कार्यक्रम को पूरे देश में दिवाली की तरह मनाया जाए और इस कार्यक्रम की जो धूम है पूरे विश्व में देखी जा सके, उसकी तस्वीरें हम हर शहर से देख सकते हैं। मैं इस वक्त हूँ मुंबई में और मुंबई में ये जो मेरे सामने आप हजारों दिए देख रहे हैं, ऐसे पाँच लाख दिए तैयार किए जा रहे हैं, उनके पैकेट बनाए जा रहे हैं जो मुंबई के एक हज़ार घरों में भिजवाने की योजना है और इन घरों को 22 तारीख को दिवाली के दिए की तरह लोगों को जलाना है। पूरी ये तैयारी क्या है, इस पर ये पूरी टीम आप देख सकते हैं कि यहाँ पर ये बैठी हुई है। कई दिनों से ये कार्यक्रम यहाँ पर चल रहा है। दिए जब बनकर आते हैं तो उनकी पांच दियों की पैकिंग की जाती है और उस पे लिखा जाता है 22 जनवरी का दिवाली सजाएं, आओ मिलकर दिया जलाएं, जय श्री राम। जय श्री राम नारे वाले ये जो दिए हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं कि लाखों की तादाद में तैयार किए गए हैं। क्या है ये पूरी तैयारी, इस पर हम बातचीत करते हैं। सर, आपका नाम क्या है?
मैं राजेश शिरडकर हूँ।
राजेश जी, ये जो पूरी तैयारी है, दिए लाखों की तादाद में आप लोग दिए बना रहे हैं और इसे कहाँ पर भेज रहे हैं और क्या तैयारियां हैं, क्या ये 22 जनवरी को लेकर के हैं?
जी बिल्कुल, पहले तो सबको जय श्री राम। हम लोगों ने जो इतिहास पढ़ा है, 500 साल के बाद हमारे आराध्य प्रभु श्री रामचंद्र जी की मूर्ति की प्राण प्रतिष्ठा 500 साल के बाद अयोध्या में हो रही है, तो ये खुशी का माहौल है। राम जी को जितना हम लोगों ने पढ़ा है, दूर दूरदर्शन के माध्यम से देखा है, तो ये हमारे आराध्य है और उनकी प्राण प्रतिष्ठा हो रही है और उसका ही हर्षोल्लास के साथ वो मनाने के लिए माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने कहा है कि जो वहाँ पर नहीं आ जा सके तो वो अपने घर पर दिवाली मनाए, पांच दिए जलाए। तो ये संकल्प हम लोगों ने किया है कि एक लाख घरों तक मध्य दक्षिण जिला की ओर से हम लोग घरों तक जाए। हमारी छोटी छोटी टोलियाँ बनी है, बस्ती शाह टोलियाँ बनी है, जो हर शाम को वो जो पवित्र अक्षता लेकर आए, अयोध्या से आई हुई उसका पत्रक है वो, और ये दिए हम लोग दे रहे हैं। और जब लोगों के घर में जा रहे हैं तो यानी जवान लड़के से लेके बूढ़े आदमी तक जब ये जाता है सब अक्षत और ये दिए, दिए तो वो बहुत खुशी उनके चेहरे पर दिखाई देती है और वो निश्चित रूप से कहते हैं कि हम लोग 22 तारीख को फिर से दिवाली मनाने वाले हैं। और ये प्रभु रामचंद्र जी का आशीर्वाद है, राम राज्य की कल्पना हम लोग कर रहे हैं। तो राम जी का प्राण प्रतिष्ठा के वक्त देश का माहौल जिस तरह से हम लोग देख रहे हैं, तो हर्षोल्लास के साथ लोग बहुत ही खुशी से झूम रहे हैं। और हमारा
मुझे लगता है ये पांच दिए नहीं होंगे, जब आप पांच दिए दे देंगे तो वो परिवार और भी उसमें दस बीस दिए जोड़ेगा और फिर पूरे घर को सजाने की कोशिश करेगा।
देखिए, महाराष्ट्र में एक परंपरा है, वैसे देश में जो सनातन धर्म मानने वाले हैं, शाम के वक्त तुलसी के आगे दिया जलाते हैं, भगवान के जो मूर्ति या मंदिर रहता है घर में वो जलाते हैं। लेकिन इस बार खास करके दिवाली छोड़ के ये पांच दिए वो खुद जलाने वाले हैं और ये हमारा छोटा सा योगदान हम सब कार्यकर्ता मिलकर कर रहे हैं और एक लाख घरों तक निश्चित रूप से ये जाएगा, क्योंकि वैसी यंत्रणा हमारी पूरे परिवार की लगी हुई है, तो हम लोग निश्चित रूप से एक लाख घरों तक पहुंचेंगे।
आप लोग इसकी कब से तैयारी कर रहे हैं, कैसे इसके पैकेट बनाए जा रहे हैं और किस तरह से जो है आप लोगों के घर तक पहुंच रहे हैं?
गत चार पाँच दिन से हमारे सभी कार्यकर्ता राजेश जी के नेतृत्व में इस काम में लगे हुए हैं। आप देख रहे हैं कि ये पांच दियों का संच है। पहले तो ये पांच दियों का संच बनाया जाता है, फिर उनको पैक किया जाता है। उसके बाद ये स्टिकर जो है इसमें किसी का नाम नहीं लिखा है, केवल और केवल प्रभु राम और जय श्री राम इतना ही इसमें लिखा है और ये स्टिकर इस पर लगाया जाता है।
जय श्री राम।
ये लगाने के बाद हम इसको पाँच का संच का पैक करते हैं, फिर ये थैली आप देख रहे हो, थैली में पैक किया जाता है और ये थैलियाँ हमारे जो कार्यकर्ता है वो घर घर जाकर दिए बांटते हैं।
भाई साहब, इस काम को आप पुण्य का कितना बड़ा ये काम समझ रहे हैं और किस तरह से आप लोग इसमें लगे हुए हैं और लोगों को जागरूक कर रहे हैं?
इस जिला अध्यक्ष राजेश शिरोडकर जी के नेतृत्व में सभी लोग डोर टू डोर जाके ये सभी लोगों को देंगे, जो कि राजेश शिरोडकर जी ने आपके सामने ये बताए कि सब लोगों के चेहरे पे मुस्कान, मैंने देखा अक्षत हम लोग लेके जा रहे थे, सभी लोग घर में बुला के सभी लोगों के चेहरे पे प्रसन्नता दिख रही है और सभी लोग चाय वगैरह के लिए स्वाभाविक है कि घर में बिठा के और सभी लोग अहो भगत एक जैसे ये घर पे मेहमान आए उस तरह से, इस तरह से कभी हमने देखा नहीं कि लोग ऐसा सम्मान किया करते थे किसी भी कार्य के लिए, लेकिन अभी एक जो है मेहमान के रूप में सभी लोगों सबका सम्मान कर रहे हैं और सब पूरा देश मोदी जी के आह्वान पे ये आगे बढ़ चुका है और 22 जनवरी को हर्षोल्लास के साथ पुनः एक बार दूसरी बार दिवाली मनाएगा। और मुझे लगता है कि गत वर्ष 22 जनवरी एक इतिहास में दर्ज होगी और गत वर्ष वो 22 जनवरी को वो दिवाली के रूप में मनाएगा।
22 जनवरी इतिहास में दर्ज होगा। वास्तव में पूरे देश की अगर तस्वीरें जो आ रही हैं, जो विश्व पटल पे इस कार्यक्रम को देखा जा रहा है, वास्तव में ये कार्यक्रम जो 22 तारीख को प्राण प्रतिष्ठा का कार्यक्रम है, ये विश्व स्तर पे एक कार्यक्रम जो है देखा जा रहा है और उसकी तैयारियां जो शहर शहर हम देख रहे हैं, वास्तव में इस कार्यक्रम को एक विहंगम दृश्य देते हैं और विहंगम तस्वीर सामने आ रही है। तो मुंबई में ये जो तस्वीरें आप देख रहे हैं कि ये लाखों दिए जो है घर घर तक पहुंचाए जा रहे हैं और जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का आह्वान है कि 12 जनवरी यानी जिस दिन अयोध्या में राम प्राण प्रतिष्ठा है, उस दिन हर घर में दिवाली का माहौल होना चाहिए, उत्सव होना चाहिए, उसकी तैयारियां हम अभी से देख रहे हैं। ये तस्वीर क्या होगी 22 जनवरी को, वो हम अपने कैमरों में कैद करेंगे। कैमरामैन जावेद के साथ राजेश त्रिपाठी, ABP news, Mumbai.